Hello everyone, welcome to back my channel. स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल में। आज का हम लोग एक और वीडियो के साथ जो कि इंपॉर्टेंट Landmark judgement है, और ये जो आज का वीडियो इसलिए खास है क्योंकि आज हम लोग IPC PART 1 के बारे में डिस्कस करेंगे। IPC PART 1 का मतलब ये है कि आज जो भी इंपॉर्टेंट Landmark judgement हम लोग डिस्कस करेंगे वो IPC के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लीडिंग, अ, के केस law हैं वो हैं। तो देर नहीं करते इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि IPC PART 2 का भी जो इंपॉर्टेंट Landmark judgement है वो आने वाले, अ, कल या परसों में आपको वीडियो मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए देर नहीं करते, वीडियो को शुरू करते हैं। इंपॉर्टेंट Landmark judgement जो IPC जो आपके AIBE 17 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर साल इन्हीं केस law से एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जो आपका नाइन्थ शेड्यूल है, तो नाइन्थ शेड्यूल है जो जिसपे जो फेमस केस law था वो Vaman Rao versus Union of India का था। तो ये हमारा IPC का एक इम्पोर्टेंट, अ, केस law है जो रेयरेस्ट एंड रेयरेस्ट केस के नाम से फेमस हुआ, जिसे Bachan Singh versus state of Punjab. इसे तो आप लोग अपने के जो एग्जाम दिए होंगे law के और तो या कोई भी जुडिशियल एग्जाम तैयारी कर रहे होंगे तो आपको ये केस पता होगा कि रेयरेस्ट और रेयर केस जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, Bachan Singh versus state of Punjab. जो सेक्शन 21 पे आधारित जो केस law है जिसमें काफ़ी सारे पूछे जाते हैं, उसमें से हम कुछ केस law जल्दी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे R S Naik versus A R Anuli, ये किससे रिलेटेड है? सेक्शन 21 से। दूसरा केस law है करुणानिधि केस जिसकी पब्लिक सर्वेंट पे रिलेटेड है। और थर्ड केस है पी वी नरसिम्हा राव केस जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट केस law है जो कि सेक्शन 21 पे आधारित है। तो कभी-कभी ऐसे पूछ सकता है कि पी वी नरसिम्हा राव केस किससे रिलेटेड है, सेक्शन 21, सेक्शन 20, सेक्शन 25, नन ऑफ द अबव। तो आपको सेक्शन 21 से पे क्लिक करना है, ऑप्शन को चूज करना है। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। सेक्शन 30 जो कॉमन इंटेंशन के बारे में, ये जितने भी केस law हैं ये आप हमेशा हर साल जो आपके मेंस एग्जाम होते हैं, Judiciary के एग्जाम होते हैं, उसमें पूछे जाते हैं। तो सेक्शन 34 में जो IPC का है बरिंद्र कुमार घोष वर्सेस एम्परर का केस जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आपको नोट कर लेना है। महबूब साहब वर्सेस किंग के, ये तो आपको हर साल एक जो आपके एलएलबी के एग्जाम आपने दिया होगा आपके स्कूल और या कॉलेज में पढ़ाया गया होगा, तो आपको उसको भी नोट कर लेना है। महबूब साहब वर्सेस किंग एम्परर जो कि सेक्शन 34 पर आधारित है। और जेम देसाई केस सेक्शन 34। तो इस तरह के जो केस law है जो कि most important leading landmark judgement है जो आपके AIBE 17 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको बस उनको याद रखना है कि Mehboob Sahab versus king of emperor किस सेक्शन पर आधारित हो, सेक्शन 34 पे। Barindra Kumar Ghosh versus emperor section 34 पे। जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट केस law है जो कि सेक्शन पर आधारित सेक्शन 52 ए हार्बर यानी कि Nalini other versus state of Tamil Nadu, जो कि सेक्शन 52 ए जिसे जो हार्बर जिस पे डिस्कस किया गया है उस पर आधारित है। सेक्शन 53 पे जो पनिशमेंट पे आधारित है उसमें बताया गया है रिफॉर्मेटिव थ्योरी। क्या बताया गया है, कौन सी थ्योरी? रिफॉर्मेटिव थ्योरी, जो कि एक केस law था उसमें सेक्शन 53 जो कि पनिशमेंट पर आधारित था उसमें डिस्कस किया गया। और जो लास्ट सेक्शन 79 पर आधारित जो केस law है आर वर्सेस टालसन और दूसरा है आर वर्सेस लेवेस्टी। इस तरह के जो केस law होते हैं जो आपके Judiciary एग्जाम में मेंस के लिए और साथ ही साथ AIBE 17 के लिए तो इम्पोर्टेंट है, जो कि फर्स्ट अटेम्प्ट का आपका टारगेट है जिसको आपको अचीव करना है। और ये IPC का PART 1 है और ये PART 1, PART 2 आपको कल या परसों के जो वीडियो में जो आपको जल्दी से जल्दी कोशिश करेंगे उसको भी प्रोवाइड करें। तो ये जो IPC के इंपॉर्टेंट Landmark judgement की जो केस है, जो IPC में जो 10 नंबर का जो पेपर है उसमें से 3 या 4 जो नंबर के केस law पूछा था, तो इनमें से आपका Confirm है एक या दो केस law आ जाए। तो आशा करते हैं ये सीरीज आपको अच्छी लगी होगी और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दूसरी चीज़, और आपके मन में कोई भी सुझाव दिए गए कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या दिए गए WhatsApp नंबर हमसे संपर्क करते हैं। और टेलीग्राम पे ऑलरेडी पीडीएफ फर्स्ट और पीडीएफ सेकंड की लिंक उसमें है, उसको टेलीग्राम ज्वाइन करना मत भूलिएगा। और, और कोई मन में सुझाव हो तो दिए गए कमेंट बॉक्स हमसे पूछ करते हैं। और चैनल सब्सक्राइब करना तो भूलिएगा नहीं, क्योंकि IPC PART 2 भी आने वाला है। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।